मैंने ना तो पौर साब को छोड़ा है, ना ही पार्टी को छोड़ा है, ये पता नहीं कौन ये अफवाएं फैला रहा है, मैंने अपनी पार्टी को नहीं छोड़ा है और ना ही अजीत पौर जी की पार्टी में मैं गई हूँ नहीं हमारा तकलीफ किसी और लीडर से नहीं है हमारी तकलीफ सुप्रियाताई से है मैं ये पार्टी छोड़ रही हूं और पूरे पूरी जिम्मेवारी से कहके छोड़ रही हूं कि मैं सुप्रियाताई की वज़े से ये पार्टी छोड़ रही हूं आज हमारा बस हो गया ब्रश्मकी करें वखे commanders को पता है, वजे रही कि आजीतक प्रप्रक्रती चोड़के कि शुड़के BWA जा करें? वजय में तो क्या बताओं वज़े तो सुप्रियाथ ताई को सोचनेगे चाहिए कि एसी क्या वजय है जो साहब से साल aparece निर्मान किया जा रहा है कई ये सारे लोग छोड़ छोड़ के जा रहे हैं ये उन्हें सोचना चाहिए अब जब हम लोग छोड़के जा रहे हैं हमारे जैसे लोग जो सहाब के एकनिष्ट लोग है वो लोग यह निर्ने ले रहे हैं तो क्या पार्टी में सब कुछ ठीक है किसी और लीडर से नहीं है हमारी तकलीफ सुप्रियाताई से है सुप्रियाताई देखिए मैं इस बात पर डिटेल अगर में डैप जाओंगी तो चीजें बहुत लंबी खिंच जाएंगी बात सीधी बात यह है कि अब हमारा बस हुआ है अब हमने जो हम सिच्वेशन को रोज किसी चीज को जब आप बहुत दबाते रहते हो दबाते रहते हो एक दिम फट जाती है तो आज होई शायद सिच्वेशन है आज हमारा बस हो गया आज हम फट गया है पवार साब से बात की थी पवार साब ने अंडर्टेंड भी किया था कि क्या सिच्वेशन है 22 तारिक को बात हुई थी पवार साबने बोला थाम बैठके बात करेंगे लेकिन अगले ही दिन मुझे फोन आता है सुप्रियात आई का और कुछ ऐसी बातें कही जाती है कि भी फिर तो यह हो गया भी राम राम करो और अपने घर बैठो बेकिसी और पार्टी में जाने आने की बात न बिल्कुल साफ साफ जब सपोर्टी नहीं मिलेगा जब किसी की तरफ से देखे सेलफी डाल देने से सोशल मीडिया पर फोटो डाल देने से पार्टी नहीं चलती है पार्टी को पार्टी के तरीके से चलाना पड़ता है और ये बात ताई को और उनके आसपास के लोगों को अन्डेस्टैंड करना पड़ेगा कि कुछ लोगों से जो लीडरस नहीं है अगर वो रहेंगे क्या आप लुख बरकरा पारटी में रहेंगे नहीं मैं ये पार्टी छोड़ रही हूं और पूरे पूरी जिम्मेवारी से कहे के चोड़ रही हूं कि मैं सुप्रिया ताई की वज़े से ये पार्टी चोड़ रही हूं या धीरज शर्मा ने पार्टी चोड़ी है तो सुप्रिया ताई की वज़े से चोड़ी है हम दोनों ने ये पार्टी सिरफ और सिरफ ताई की वज़े से चोड़ी है आपके साथ और ऐसे कितने लोगे जो पाड़ी छोड़ी है बहुत सारे स्टेट प्रेजिडेंट्स गए हैं मैंने तो किसी को वो नहीं किया मैं शांती से अपना इस सिफा दे के या आज शायद निकाली देंगे उसके बाद शांती से अपने घर बैटूंगी ना मैं किसी से बात करूंगे लेकिन दीरद शानमा जी के साथ बहुत सारे लोग गए हैं उदस तरफ उनकी यही रीजन्स हैं कभी आज तक सुद्बुद ही नहीं ली गई है किसी की फोन करके कि आप लोग क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं, फोन तक भी नहीं किया गया है, अब मिलके तो सुद्बुद लेंगे क्या किसी की मुझे लोगों का मालूम नहीं मुझे नहीं मालूम बाकी लोगों का क्या मत है क्या है कि उनका कोई कोई और रीजन मुझे मालूम नहीं लेकिन मेरा ऐसा कोई रीजन सिर्फ और सिर्फ सुप्रियाताई है और यह पूरी रिस्पॉंसिबिलिटी से मैं कह रही हूं और धीरत शर्मा का भी रीजन सिर्फ और सिर्फ वो हैं जब तक साहब के एक निश्ट लोग साहब सारी चीजें समाल रहे थे सब समल रहे थे सब अच्छा चल रहा था अचानक सब क्यूं खराब हुआ सोचने की बात है अब आगे क मेरी फिलाल कोई रणनीती नहीं है देखिए मैं किसी खुशी में ये निर्ने नहीं ले रही हूं जब बिल्कुल हद हो गई तब मैंने ये निर्ने लिया है और आगे का प्लानिंग आप तब कर चुके होते हो जब आप बहुत दिनों से ये बात सोच रहे हो मुझे ना सोचा है कि मैंने इसके बाद इधर ये करना है या उधर ये करना है हमने पवार साब के बाहर कभी सोचा ही नहीं लेगिन अब हमें मजबूर कर दिया गया है कि हम घर बैठ जाएं और पिछले दो महीने से पिछले पूरे चुनाओं में हमें पूरी तरह से घर बिठा के झाल झाल झाल